कभी कभी हम सबको पौधों की पत्तियों, टहनियों और तने पर जगह जगह सफ़ेद झाग दिखाई देता है। ऐसे में या तो हम इस झाग को देखकर अनदेखा कर देते हैं या सोचने लगते हैं कि यह झाग इन पौधों पर कहाँ से आया। क्या किसी ने पौधों पर जानबूझकर झाग बिखेर दिया है या किसी ने इन प्यारे पौधों पर थूक दिया है। मन में उठ रहे प्रश्न अनुत्तरित ही रह जाते हैं। हमारी सोच से परे यह रहस्यमय कार्य अत्यंत छोटे से कीट द्वारा किया जाता है। इस कीट का नाम फिलिनस स्पीशीज है। इस कीट के जीवन चक्र की निम्फ अवस्था पौधों पर झाग को उत्पन्न कर उसके अंदर रहते हुए अपना विकास करती है। वयस्क फिलिनस कीट आकार में अत्यंत छोटा, लगभग छह मिलीमीटर लंबा, हरे, नारंगी, भूरे या चितकबरे रंग का होता है। इस कीट के रंगों में विविधता पाई जाती है। इसकी विभिन्न प्रजातियों में कुल मिलाकर 20 से अधिक रंग के कीट पाए जा चुके हैं। एकल रंग से लेकर धब्बेदार रंग में इनका पाया जाना आम बात है। वयस्क मादा कीट नर से आकार में थोड़ी बड़ी होती है। यह अपने रंग के कारण आसानी से पौधों पर दिखाई नहीं देता है। इसे Froghopper, Spittlebug, SpitInsect, Frog Spit, SnakeSpit आदि नामों से भी जाना जाता है। फिलिनस की कुल मिलाकर लगभग 800 प्रजातियां देश विदेश में पाई जाती हैं। यह कीट वातावरण की सामान्य विविधताओं को झेलने में सक्षम होता है। इसी वजह से इनके पाए जाने का क्षेत्र बहुत विस्तृत है। साथ ही ये 400 से भी अधिक प्रजातियों के पौधों पर अपनी उपस्थिति दर्ज करा चुके हैं। कभी कभी ये बड़े बड़े वृक्षों पर भी देखे जा सकते हैं। फिलिनस कीट का परिवार अपने जीवन चक्र की निम्फ अवस्था की विशेषता के लिए विशेष रूप से जाना जाता है। निम्फ पौधों की पत्तियों या तने को अपने मुख के सुईनुमा अंग से छेद कर उसमें से पोषक रस को चूसकर उससे अपने शरीर की वृद्धि करने के साथ साथ इसी रस का उपयोग झाग बनाने के लिए करता है। झाग का निर्माण करने के लिए यह अधिक मात्रा में पादप रस को चूसकर उसमें अपने पेट की ग्रंथियों से कुछ विशेष रसायनों को मिलाने के बाद अर्धपाचित रस को पेट के पिछले भाग से उत्सर्जित करता है। फिलिनस के पेट के पिछले भाग से उत्सर्जित रस से झाग बनाने के लिए इसमें वायु के बुलबुलों को मिलाने की जरूरत होती है। इस कार्य के लिए इसके पेट के पिछले भाग में ही विशेष प्रकार के वाल्वयुक्त अंग होते हैं, जिन्हें ब्रीदिंग ट्यूब्स भी कहा जाता है। झाग के बुलबुले उत्पन्न करने के बाद निम्फ इन्हें अपने पिछले पैरों से अपने शरीर की ओर धकेल देता है, जिससे निम्फ झाग के बुलबुलों से पूरी तरह ढक जाता है। उत्सर्जित रस वायु के संपर्क में आकर फर्मेंट हो जाता है, जिससे इसका स्वाद ऐसा हो जाता है कि कीटभक्षियों द्वारा इसे खाने का प्रयास नहीं किया जाता है।
इस प्रकार निम्फ स्वयं द्वारा उत्पन्न किए गए झाग में शिकारियों तथा परजीवियों से बचने हेतु आश्रय प्राप्त करते हैं। साथ ही यह झाग वातावरण के तापमान में होने वाले उतार चढ़ाव से भी नाजुक निम्फों की रक्षा करता है। इसके अलावा यह झाग निम्फों के शरीर की बाहरी परत को नमी प्रदान करके सूखने से बचाता है। ये निम्फ अपने झाग में सुरक्षित रहकर अपनी शारीरिक वृद्धि एवं विकास करते रहते हैं। एक झाग के अंदर एक से अधिक निम्फ भी पाए जा सकते हैं। छोटे छोटे निम्फों द्वारा पौधों से पोषक रस चूसने से पौधों को कोई विशेष नुकसान नहीं पहुँचता है, अतः सामान्य तौर पर फिलिनस के नियंत्रण की आवश्यकता नहीं पड़ती है। वैसे यह कीट पौधों के विषाणुओं का प्रसार करने में सहायक माना जाता है। बहुत अधिक संख्या में उत्पन्न हो जाने पर निम्फों और उनके झाग को पानी की धार मारकर पौधों से हटाया जा सकता है, क्योंकि इसका झाग आसानी से पानी में घुल जाता है। वयस्क मादा फिलिनस पौधों पर छुपा कर कतारों में अंडे देती है। एक मादा द्वारा एक बार में दिए जाने वाले कुल अंडों की संख्या 500 तक हो सकती है। विपरीत वातावरणीय परिस्थितियों में यह कीट मर जाता है तथा इसके द्वारा दिए गए अंडे ही जीवित बच पाते हैं। अनुकूल परिस्थिति में अंडों से निम्फ निकलते हैं। निम्फों की सुरक्षा के लिए मादा ऐसे पौधों पर अंडे देती है जहां अंडों से निम्फों के निकलने पर उन्हें वहीं पर भोजन मिल सके। प्रत्येक निम्फ लगभग 50 दिनों में पाँच शारीरिक परिवर्तनों से गुजरते हुए वयस्क कीट में विकसित हो जाता है। वयस्क में बदलने के बाद कीट प्रजनन के योग्य हो जाते हैं, लेकिन एक वर्ष में इनकी एक ही पीढ़ी पूरी हो पाती है। वयस्क फिलिनस 70 सेंटीमीटर की ऊंचाई तक छलांग लगा सकता है। छलांग लगाने की इसी क्षमता के कारण इसे Froghopper भी कहा जाता है। शारीरिक वजन के अनुपात में इसकी यह छलांग कीट वर्ग में सबसे ज़्यादा होती है, इसीलिए फिलिनस को कीटों में जंपिंग चैंपियन कहा जाता है। यह इतनी तेजी से छलांग लगाता है कि एक मिलीसेकंड में 14 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार तक पहुँच जाता है। फ्रेंड्स, ऐसे ही और रोचक जानकारी वाले वीडियोज के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नए वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच सके।